ये स्टोरी है तुमारे जैसे शेतान बच्चों की जो अपना कूरा डस्ट बीन में नहीं डालते हैं तो आज ये स्टोरी आप एंड तक जरूर देखना मेरी एक स्टूडेंटी द्वानी कुछ बच्चों की तरह इसकी भी जगा जगा कूरा फैलाने की आदत थी वो कभी भी डस्ट बीन का इस्तेमाल नहीं करती थी जहां मनाता था वहीं कच्रा फैला देती थी पैंसिल का कूरा कमरे में ही फैक देती थी एक दिन मैंने द्वानी को अपने पास बुलाया और समझाया यह कम इन बेटा यह मैं आपको बुलाया बिटा आपकी बहुत कंप्लेंट्स आ रही है आप ख्लास में बहुत खूड़ा फिलाते हो चिप्स करेपर अपनी बॉटर बॉटल में से पानी गिरा देते हो और अपने टॉफी करेपर अपने लंच वॉक्स में जो लंच लाते हो वो गिराते हो आपको डस्ट बीन का यूज़ करना चाहिए ना आगे से अब ऐसा नहीं होना चाहिए जब तक हम अपने आसपास क्लीनिंग नहीं रखेंगे तब तक और लोग कैसे करेंगे आपको तो बड़े होके और वोको यह भी समझाना है कि जब तक स्वच अपना इंडिया क्लीन रहेगा तब यू तो हम लोग हेल्दी रहेंगे अब कल आप एक पेज पूरा लिखना स्वच रहेगा भारत तो स्वस्थ रहेगा भारत ठीक है और बड़े होके आपको अपने भारत को क्लीन रखना है मेरी बात हमेशा से याद रखना बेटा आप लोग की तो एक इंडिया का फ्यूचर हो हमारे इंडिया का फ्यूचर अगर आप अपने इंडिया को क्लीन रखोगे तो सभी इंडिया को क्लीन रखेंगे ठीक है मेरी बात हमेशा याद रखना बड़े ओके कल मेरे को लिखके लेकर आना ओके ओके बाई गो जाओ गो टू एर क्लाग शुस्थ रहेगा बारत शुस्थ रहेगा बारत शुस्थ कि यह क्या किया तुमने जी सर हमने यहां पर खालिक परनी डाल दी तो आपको नहीं डालनी चाहिए अगर आप ऐसी ही करते रहेंगे तो हमारा भारत स्वच कैसे बनेगा अगर हमारा भारत स्वच नहीं बनेगा तो हमारा भारत स्वच कैसे बनेगा यह आपकी सही बादा में डालेंगे आज मुझसे बादा करके जो हो तुम अगर तुम कोई भी कूडा कोई भी पनी कुछ भी डाल रहे हो वो आप सिर्फ कूरे दान में ही डालेंगे ठेक ठेक हम अब आदा करक्या जा रहे हैं अब फूले दान में हम डालेंगे मैम करनाल जीटी करनाल रोड के लिए यही रोड चारी है हाँ हाँ माम आप स्ट्रेइट लीजेगा फिर आप लेफ लीजेगा फिर हाइवे आप अब उसको पकड़ लेना ओके थैंक यू सो मच माम थैंक यू यह प्रक्या माम आप ने मेरी माम ने समझाया था कि स्वच भारत है अगर आप ऐसी ही पैकते रहेंगे तो हमारा भारत स्वच कैसे बनेगा और आप इतने पड़े लेके होकर भी यह सब काम करते हैं स्वारी मैम उसे गलती हो गई बतानी मैंने कैसे अंजाने में वो फैंक दिया मैं अभी उठा के उसको डस्ट्वीन में डालती हो माम लगता है आपने मुझे पेचाना नहीं अब पेचाना माम कल आप एक पेज पूरा लिखना स्वच रहेगा भारत तो स्वच रहेगा भारत धवादी तुम DSP वन गई हो ध्वादी तुम DSP वन गई हू वाव धवानी कया बात है स्रॉरी धवानीि मैंने जो आपको शीख दी और मैं यह उपलाइ कि अपनी हूप अरे माम अप से मत करना बस ऐसे एक है माम चलो आपी टीचरस दे तो हो गया पर आप पहले वह उठाना और किसी आगे डस्ट मिन में वह भैग दिला जरूर जुआनी जो सीख मैंने आपको दिये और मैं ही बूल गई मैं अभी उठाती हूँ और डस्ट मिन में डाल करा देखा दोस्तों कैसे मेरे एक स्टूडेंट ने मुझे मेरा ही सिखाया हुआ एक सबक मुझे कैसे याद दिलाया तो बच्चों ये वीडियो हमने टीचर्स देक योग पर बनाई है जो आपकी टीचर है वो आपकी सेकिंड मदर होती है हमेशा अपनी टीचर की रिस्पेक्ट करना हमेशा उनको सुनना वो क्या देना चारी है अगर वो डाटती भी है तो आपके भले के लिए डाटती है हो है ना क्योंकि वो अपनी आपकी सेकिंड मदर होती है तो मैं आज सारी टीचर्स को हैपी टीचर्स दे विश करती हूँ हैपी टीचर्स दे टू ओल माई टीचर्स अभी तक हम जहां भी पहुचे सिर्फ अपनी टीचर्स की वज़े से पहुचे हैं उनकी महनत, उनका हार्ड वर्ड, उनको इतना एप्रिशेट करना और उनकी हर बात मानना येस फ्रेंज, जिस घड़ी का आपको वेटा, वो घड़ी आचुकी है और more than hundreds of answers आये थे और हम लोगों ने एक-एक रीड करा था हम भी excited और आप भी excited हो थैंक्यू सो मच बच्चो आपने बहुत-बहुत, मैं आपको एप्रिशेट करूँगी आपने बहुत efforts की answer लिखने में आपने बहुत आपने बहुत वह इक-एटी डूँगू शुफलेंग, उठाओ एग लाँ मुझे दो रेडी दिपिका उपाध्याए हमारे लखी ड्रॉव का नाम है दिपिका उपाध्याए कॉर्टिलेशन्स दिपिका उपाध्याए हम आपका gift आपके गाल जरूर पहुचहेंगे Thank you so much और thank you मेरे सारे Bच्चो के लिए जिन्होंने correct creatP神 के लिए उन्के लिए THANK YOU So much Friends at least마ने waren लांसर और Maximum correct answer Maximum Thank you थैंक्यों मेरे प्याहरे बच्चो के लिए तो Bच्चो, मैं ुमीद करती हूँ शेयर कीजिए और सब्सक्राइब कीजिए और पास वाली घंटी को भी पजावे ना बाई बाई और पास छोटी घंटी को बजा ना